हेलो गाइस, तो गाइस कल के BIGG BOSS के एपिसोड में anurag dobhal ने जिस तरह से ये कहा था कि भाई साहब मैं 2 करोड़ भरने को तैयार हूँ, BIGG BOSS दरवाज़ा खोलो और मैं घर जाना चाहता हूँ, तो वहाँ पर भाई साहब BIGG BOSS की तो बोलती बंद हो गई थी anurag dobhal के ये शब्द सुनते ही। और उसके बाद फिर anurag dobhal के छोटे भाई कलम इंक ने बाहर instagram की स्टोरी पर यह बोल दिया था कि मैं 2 नहीं 4 करोड़ देने को तैयार हूँ, तुम लोग मेरे भाई को BIGG BOSS के घर से बाहर निकाल दो, लेकिन मेरा भाई तुम लोग के सामने झुकेगा नहीं, वो हारेगा नहीं, वो तुम्हारे सामने गिड़गिड़ाएगा नहीं, पैसे तो हम बाद में भी कमा लेंगे, लेकिन मैं मेरे भाई को झुकने नहीं दूंगा। अब दोस्तों जिस तरह से anurag dobhal ने पैसे का पावर दिखाया कि भाई साहब वो 2 करोड़ दे सकते, उसके बाद से ही BIGG BOSS वाले भी हक्का बक्का हो गए हैं, वो लोग की भी बोलती बंद हो चुकी है और BIGG BOSS वाले भी अब anurag dobhal को BIGG BOSS के घर में कुछ भी बोल नहीं रहे हैं। जहां तक कि सबसे बड़ी बात यह है कि anurag dobhal को जो सजा मिली थी पूरे सीजन तक नॉमिनेट रहने की, भाई साहब वो सजा भी BIGG BOSS ने माफ कर दी है। जी हाँ गाइस, जब anurag dobhal ने कहा था कि मैं 2 करोड़ भरने को तैयार हूं, दरवाजा खोलो, मुझे बाहर जाना है, उसके बाद से BIGG BOSS वाले काफी डर गए और उसके बाद BIGG BOSS वालों ने एक चाल चली और उन्होंने जिस रूम में anurag dobhal और उनके साथ में जो कंटेस्टेंट्स रहते हैं उन सभी से BIGG BOSS ने एक सवाल पूछा कि क्या anurag dobhal को जो सजा मिली है पूरे सीजन नॉमिनेट होने की, क्या उस सजा को माफ कर देना चाहिए? तो वहां पर बहुत सारे लोगों ने बोला हाँ, इस सजा को माफ कर देना चाहिए। तो वहां पर BIGG BOSS ने कहा ठीक है, मैं वो सजा anurag dobhal के ऊपर से हटाता हूं, लेकिन उसकी जगह किसी और को अब मैं ये सजा दूंगा। तो वहां पर BIGG BOSS ने कहा कि आप लोग किसी भी कंटेस्टेंट का नाम बताओ जिसको ये सजा मैं दे दूं। तो वहां पर सभी घर वालों ने मिल करके भाई साहब नील भट्ट का नाम ले लिया कि ये सजा नील भट्ट को दे दो। अब उसके बाद फिर BIGG BOSS ने यह अनाउंसमेंट कर दिया कि पूरे सीजन के लिए नील भट्ट नॉमिनेट रहेंगे, क्योंकि ये फैसला दम के मकान वालों यानी कि anurag dobhal और विक्की भैया का जो मकान है उनकी तरफ से लिया गया है। अब यहां पर BIGG BOSS वालों ने ये इसलिए किया क्योंकि वहां पर उनको anurag dobhal को थोड़ा सपोर्ट करना था और अपने आप को अच्छा साबित करना था। और ऐसा करने का एक और कारण भी है कि दम के मकान में जहां पर anurag dobhal रहते हैं वहीं पर विकी भी साथ में है, तो अगर उस रूम से फैसला लिया गया कि नील भट्ट को पूरे वीक के लिए नॉमिनेट किया जाए तो नील भट्ट भाई भड़केगा, और किस पे भड़केगा, वो विकी जैन पे ही भड़केगा। तो यहाँ पर इसलिए BIGG BOSS वालों ने लड़ाई करवाने के लिए ये फैसला लिया है, anurag dobhal की सजा माफ कर दी है और anurag dobhal को थोड़ा सपोर्ट करने के लिए, anurag dobhal के सामने अपने आप को अच्छा साबित करने के लिए ये सब कुछ BIGG BOSS ने किया था। फिलहाल दोस्त लाइव फीड में बाबू भैया ने कहा कि अब तो भाई मैं हिलने वाला नहीं हूं, अब तो मैं जम करके गेम खेलूंगा, जो भी हो जाए, अब मैं घर जाने का नाम नहीं लूंगा। यानी कि अब वो BIGG BOSS के अंदर गेम खेलने को रेडी हो चुके हैं और उनके ऊपर जो सजा लगी थी वो भी हट चुकी है, तो अब वो सही से गेम खेल रहे हैं। तो ये था गाइस पूरा अपडेट जो मैंने आप लोगों को बता दिया किस तरह से BIGG BOSS वाले anurag dobhal के ऊपर मेहरबान हो रहे हैं और किस तरह से उन्होंने अपने आप को अच्छा साबित करने के लिए ये सारा कल गेम खेला था। फिलहाल गाइस इस पूरे मैटर पर आप लोग की क्या राय है, anurag dobhal को लेकर के आप लोग की क्या राय है, उनके भाई कलम इंक को लेकर के आप लोग की क्या राय है, आपकी जो भी राय है उस बारे में आप लोग की राय बताइएगा। और BIGG BOSS 17 में आपका फेवरेट कौन है, आप लोग किसको सपोर्ट कर रहे हो, ये भी आप लोग हमें कमेंट में जरूर बताइएगा। बाकी वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, ऐसे अपडेट्स के लिए चैनल सब्सक्राइब करके घंटी के बटन को दबा देना।